नमस्कार, मैं हूँ अमिता पंकज और आप देख रहे हैं Rajsatta Express. आज हम बात करने जा रहे हैं सीएए कानून के बारे में। आखिर ये कानून क्या है? 2020 में इसका देशव्यापी आंदोलन हुआ था, इस कानून का बहुत विरोध हुआ था और हाल ही में शांतनु ठाकुर ने पश्चिम बंगाल की एक रैली के दौरान कहा कि जो सरकार है वो सात दिन के अंदर सीएए कानून को लागू करने जा रही है। तो आइए जानते हैं सीएए कानून है क्या। 2019 में दोनों सदनों से ये कानून पास हुआ, उसके बाद में राष्ट्रपति के सिग्नेचर होके ये कानून बना। ये कानून कहता है कि 31 दिसंबर 2014 से पहले या 31 दिसंबर 2014 तक जो भी हिंदू, जैन, पारसी, सिख, ईसाई और बौद्ध पाकिस्तान, बांग्लादेश या अफगानिस्तान में रह रहे थे, वो अगर भारत में हैं और वो आवेदन करना चाहते हैं नागरिकता का, तो उनको नागरिकता प्रदान कर दी जाएगी, क्योंकि वो वहाँ पर अल्पसंख्यक है और अगर उनको धार्मिक रूप से प्रताड़ित वहाँ किया गया है या किया जा रहा था, जिसके कारण वो भारत में आ गए या घुसपैठ के द्वारा वो आ गए या पासपोर्ट लेके या वीजा लेके वो भारत में आ गए और भारत में रह रहे हैं, तो उनको अगर उनके पास में कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है फिर भी उनको नागरिकता दे दी जाएगी। परंतु असम, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा में इन लोगों को अगर ये लोग रह रहे हैं तो उनको उनके जो आवेदन है वो स्वीकार नहीं किए जाएँगे, क्योंकि ये आदिवासी क्षेत्र है, इनकी अपनी परंपरा है, तो उनमें कोई डिस्टर्बेंस पैदा ना हो, इसलिए वहाँ पर इस तरह के आवेदन करने के लिए किसी भी तरह का कोई कहते हैं स्वीकृति नहीं दी जाएगी। और ये जो कानून है ये लोकसभा में जब आया था तो लोकसभा में इसे 311 मत मिले थे और राज्यसभा में इसे 125 मत मिले थे और भारी बहुमतों के बाद में ये जो था वो कहते राष्ट्रपति के पास में गया था और राष्ट्रपति की स्वीकृति के बाद ये कानून बन गया। जब राष्ट्रपति ने इस बिल के ऊपर सिग्नेचर कर दिए तो ये कानून बन गया। और जब ये कानून बन गया तो कहते ये हुआ कि ये जो अल्पसंख्यक है जो पाकिस्तान, बांग्लादेश या अफगानिस्तान में प्रताड़ित किए जा रहे हैं, क्योंकि स्वतंत्रता के टाइम पे कहा गया था, जब भारत स्वतंत्र हुआ था तब कहा गया था कि जो अल्पसंख्यक कहते पाकिस्तान या आस पड़ोस के देशों में रह रहे हैं, वो अगर चाहें तो भारत वो कभी भी आ सकते हैं। और उसी दौरान कहते पाकिस्तान बना था और बांग्लादेश बना था, तो वहाँ पर कुछ जो अल्पसंख्यक हिंदू थे, सिख थे, ईसाई थे, पारसी थे, बौद्ध थे, वो वहाँ पर रह गए थे, क्योंकि वो वहीं पर रह रहे थे तो वहाँ रह गए। तो, तो ये व्यवस्था की गई कि वो अगर वहाँ से उनको अगर प्रताड़ित किया जाता है धार्मिक आधार पर तो उन्हें भारत में नागरिकता प्रदान की जाएगी। इसी को लेके ये जो कानून बना था, ये कानून जो था वो उन्नीस उन्नीस सौ पचपन का जो नागरिकता अधिनियम था उसमें संशोधन करके सीएए को बनाया गया था, उसमें अमेंडमेंट किया गया था और इस कानून को बनाया गया था। और।
इसी तरह से इसका बहुत विरोध हुआ था और क्योंकि ये कानून जो था वो अल्पसंख्यकों के लिए था, वहाँ पर जो अल्पसंख्यक रह रहे थे उनके लिए ये कानून बनाया गया था ताकि वहाँ पर जिस तरह से उनको प्रताड़ित किया जा रहा है तो वो प्रताड़ित ना हो, उन्हें भारत एक संरक्षण देगा और उनको भारत की नागरिकता प्रदान करेगा। अब ये जब कानून 2019 में कहते पास हो गया था दोनों सदनों द्वारा और राष्ट्रपति की भी औपचारिक इसमें स्वीकृति मिल गई थी, तो उसके बाद होने में क्या समस्या आ रही थी? तो इस कानून को जो इससे संबंधित जो नियमावली थी वो बनकर तैयार नहीं हुई थी। इसे केंद्रीय मंत्रालय द्वारा नियमावली को बनाया जाना था, परंतु केंद्रीय मंत्रालय द्वारा नियमावली ना बनने के कारण इसमें डिले हुआ। और इसमें नियमावली में ये सारी चीजें तय होनी थी कि किस तरह से आवेदन किया जाएगा और आवेदन को स्वीकार किस आधार पर किया जाएगा और नागरिकता प्रमाण पत्र प्रदान करने के बाद में उसका क्या परिणाम होगा, उस व्यक्ति को क्या-क्या सुविधाएँ दी जाएँगी, किस-किस तरह के उस व्यक्ति को लाभ होंगे, ये सारी चीजें के लिए एक नियमावली बनाई जानी थी। क्योंकि कोई भी कानून जब पास होता है, बनता है, तो उससे संबंधित जो नियमावली होती है उसको बनाया जाता है, उसके बाद में उसको लागू किया जाता है। और केंद्रीय मंत्रालय द्वारा इसको ना बनाने के कारण इसमें लागू करने में डिले हो रहा था। और क्योंकि राष्ट्रपति की 2019 में औपचारिक स्वीकृति मिल गई थी और दोनों सदनों से भी ये पास होके आया था और नियमावली नहीं बनी थी, इसके कारण इसमें डिले हो रहा था। और अब कहा जा रहा है कि केंद्रीय मंत्रालय से संबंधित जो नियमावली थी वो बनाकर तैयार कर लिए और इसे शीघ्र ही नोटिफाई कर दिया जाएगा। तभी से ये चर्चा में बना हुआ है और इसको लागू करने की लगातार सरकार द्वारा कहा जा रहा है कि देश का कानून है और इसको लागू 100% किया जाएगा। इसमें नागरिकता प्रदान करने को सरल बनाने की जो प्रक्रिया है उसको काफी सरल बनाने के लिए प्रयास किए गए हैं कि जो कहते हैं इन देशों से आए जो विस्थापित है, विस्थापितों को ऑनलाइन आवेदन करना होगा और उस ऑनलाइन आवेदन से संबंधित एक वेबसाइट भी बनाई जाएगी और जो आवेदन करेंगे इन देशों से आए हुए लोग तो उसको केंद्रीय मंत्रालय उसकी जाँच करके उसको नागरिकता प्रदान कर देगा। परंतु इसमें इसका इसमें ये कहते हैं अफवाह थी कि जो ये जो कानून है वो जो भारत में मुसल मुस्लिम लोग रह रहे हैं उनकी नागरिकता छीन लेगा, परंतु ये उससे नागरिकता को कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इस तरह का उसमें किसी भी तरह का प्रभाव जो यहाँ रहने वाले पहले से जो रह रहे हैं, जो भारत का हिस्सा है मुस्लिम, उनके नागरिकता पे किसी तरह का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये सिर्फ नागरिकता प्रदान करने का कानून है, नागरिकता छीनने के लिए इसको नहीं बनाया गया है। और इसी तरह से ये सारी चीज़ें तय हो रही हैं, सरकार ये सारी नियमावली और सारे प्रोसेस को ईज़ी बना रही है। पहले ये जो था वो अ, कहते जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे वो एक्सेप्ट और रिजेक्ट करते थे नागरिकता के लिए अ, स्वीकृति वगैरह वही देते थे। परंतु इसमें चेंज किया गया है कि अब ये गृह मंत्रालय जाँच करके इसको लागू करेगा क्योंकि काफ़ी लंबे समय से ये अ, कहते सरकार द्वारा अ, कहते जो खुफिया एजेंसी है, वहाँ से भी ये सूचना मिलती है कि वहाँ पर घुसपैठ हो रही है, जो बाहर से हैं, जैसे बांग्लादेश हो गया, म्यांमार हो गया, वहाँ से लोग घुसपैठ कर रहे हैं और उनके घुसपैठ करने के कारण जो भारत की आंतरिक सुरक्षा है, उसको भी खतरा है। तो इसलिए जो अल्पसंख्यक हैं, हिंदू हैं, जैन हैं, सिख हैं, पारसी हैं, बौद्ध हैं, क्रिश्चियन हैं, सिर्फ़ उन्हीं को इसमें नागरिकता प्रदान करने के लिए कहा गया है क्योंकि वो वहाँ पर अ, अल्पसंख्यक हैं। अगर अ, इन देशों से मुस्लिम बस अ अ, व्यवस्थापित आत आते हैं तो उनको अ, नागरिकता प्रदान नहीं की जाएगी क्योंकि इन देशों में वो बहुसंख्या में है और वहाँ पर अ, उनको अ, कहते हैं इंडिया में यहाँ पर आने की उनको ऐसा कोई अ, कहते हैं ज़रूरत नहीं है, ना ही उनको किसी तरह का प्रताड़ित किया जा रहा है। तो मुस्लिमों को कभी इसमें शामिल नहीं किया गया है और सिर्फ़ जो अल्पसंख्यक है उन देशों में, उनको यहाँ पर नागरिकता देने की बात कही गई है। और इन सारी चीज़ों पे चर्चा चल रही है और सारी नियमावली और वो सब चीज़ें चल रही हैं अ, कहते हैं और जो अ, क इसमें बात कही जा रही थी कि npr की, कि npr से अ, या nrc से नागरिकता छीनने का काम कर रही है भारत सरकार जो यहाँ पर अ अ, अल्पसंख्यक मुस्लिम रह रहे हैं उनकी, तो ये इस तरह की चीज़ें नहीं है। जो अ, npr है, वो है नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, जिसमें कि जो भारत की जनसंख्या है, ये राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर है, जिसमें अ, जनसंख्या अ, के आंकड़े जो हैं वो अ, कहते हैं नोट किए जाते हैं और इसमें सारे जो है जनता से अ, जो भी जानकारियाँ मिली जाती हैं ली जाती हैं, उन आंकड़ों को रखा जाता है और जो-जो जानकारियाँ दी जाती हैं, उनको सही माना जाता है कि जनता जो जानकारी दे रही है, वो सही दे रही है और उन सारी जानकारियों को इकट्ठा किया जाता है राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर में, जो 10 साल में एक बार अपडेट होता है, यानी कि 10 साल में हर 10 साल में इसको अपडेट किया जाता है कि यानी वापस से जनसंख्या का अ, जो है वो अ, कहते हैं अ, जनसंख्या की गणना की जाती है और इन अ, जो अ, रजिस्टर में जानकारी होती है, इसके आधार पर सरकार जब अपनी नीतियाँ बनाती है तो उसका प्रयोग करके जन-जन तक नीतियाँ पहुँचाई जाती हैं क्योंकि उस आंकड़े में सारे सबका अ, कहते हैं स्पष्ट रूप से रहता है कि कौ किसकी मासिक आय क्या है और कितना लोग जो हैं वो गरीबी रेखा से नीचे आ रहे हैं, तो उनके लिए योजनाएँ बनाई जाएँ ताकि जो लाभार्थी हैं, उन्हीं को उन योजनाओं का लाभ मिले। इसी प्रकार से इसमें किसी भी तरह की नागरिकता का लेना-देना नहीं है, इससे कि मतलब नागरिकता का कोई भी इसमें लेना-देना नहीं है कि यहाँ पर नागरिकता ना छीनने की बात कही जा रही है, ना नागरिकता देने की बात करी कही जा रही है। अब आता है nrc, nrc है नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीज़न, ये अ, भारत में लागू नहीं है, ये सिर्फ़ असम में लागू किया गया है क्योंकि असम में ये अ, कहा गया था कि वहाँ पर बांग्लादेश और म्यांमार से बहुत घुसपैठ हो रही है, जिसके कारण वहाँ पर क्राइम एक्टिविटीज़ बहुत बढ़ी हैं, वहाँ पर क्रिमिनल बहुत सारे आ गए हैं और क्राइम बहुत बढ़ता जा रहा है। तो उसको रोकने के लिए वहाँ पर जो वहाँ पर लोग रह रहे थे, नागरिकों से डॉक्यूमेंट्स मांगे गए थे। तो ये सिर्फ़ कहते हैं जो था वो असम में लागू किया गया था, वहाँ पर इस तरह की घटनाओं को रोकने के लिए और ये भारत में पूरे भारत में लागू नहीं है और इसका नागरिकता के लिए किसी भी तरह का कहते हैं जो यहाँ पर मुस्लिम रह रहे हैं, उनको किसी भी तरह का इस जो प्रक्रिया है उससे उनको कहते हैं जो है वो नुकसान नहीं है। अब यहाँ पर सवाल आता है कि कहते हैं जब ये कहते हैं नियमावली बन तैयार बन तैयार हो गई है बनकर और सरकार इसको लागू करने जा रही है, तो क्या इसका प्रभाव पड़ेगा और क्या इसका असर होगा? क्योंकि आपने देखा था 2020 में एक बहुत बड़ा व्यापक आंदोलन हुआ था जिसमें कुछ चीज़ें कह के गुमराह किया गया था कि ये नागरिकों को नागरिकता भारत के मुसलमानों को छीनने के लिए बनाया जा रहा है क्योंकि मुसलमान यहाँ पर अल्पसंख्यक है, उन पे दबाव बनाने के लिए, उन्हें भारत से बाहर निकालने के लिए बनाया गया। तो ये इस तरह की कहते हैं इसमें सिर्फ़ अफ़वाह थी, ये इस तरह की कोई भी सच्चाई इसमें नहीं थी। और जो सरकार थी जो उसका काम सिर्फ़ यही था कि जो मानवता के आधार पर जिनका धार्मिक उत्पीड़न हो रहा है, कहते हैं जो वहाँ पर अल्पसंख्यक है, उनको भारत में एक संरक्षण दिया जाए दिया जाए। इसीलिए ये कानून बनाने की पहल की गई थी। अब जो कहते हैं लागू इस कानून को लागू करने का विरोध क्यों हो रहा था, तो उसके लिए कई चीज़ें हैं जो कही जा रही हैं। सबसे पहली बात जो इसमें कही जा रही है कि जो भारत का संविधान है, उसका जो आर्टिकल जो आर्टिकल 14 है, वो धर्मनिरपेक्षता की बात करता है कि यानी कि धर्म में किसी भी तरह का संविधान विभेद करने की स्वीकृति नहीं देता है। यानी कि इसमें जो धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, तो वो इसीलिए है कि वहाँ पर किसी भी धर्म के साथ में किसी भी तरह का भेदभाव नहीं है। तो इसमें जो कहते हैं एक विशिष्ट समूह है, उसको शामिल कानून में क्यों नहीं किया गया? यानी कि मुस्लिमों को इसमें शामिल नहीं किया गया, जिसका विरोध किया जा रहा था कि सबको समानता का अधिकार दिया जाना चाहिए। जो भारत का संविधान है उसका आर्टिकल 14 और 15 का जो मौलिक अधिकार है, वो सबको समानता का अधिकार देने की बात करते हैं। उस आधार पर जो सरकार कर रही है वो उसकी विभेदकारी नीति है और वो इसमें धर्मों में जो है विभेद कर रही है। ये विरोध का मेन कारण था। और फिर कहा जा रहा था कि जो भारत है वहाँ के नागरिकों को ही बहुत सारी समस्याएँ हैं, यहाँ पर बेरोजगारी है, महँगाई है और जो कहते गरीबी है, वो सारी चीज़ें हैं, वो समस्या से जूझ रहे हैं। तो अब विदेशी नागरिकों को अगर भारत में नागरिकता दे दी जाएगी तो वो समस्याएँ उनकी और बढ़ जाएँगी। तो ये सारी चीज़ें थी जो विरोध का कारण थी। इसके साथ साथ इसमें मुस्लिमों को क्यों नहीं शामिल किया गया है और एक डर बनाए जाने की कोशिश की जाए या अफवाह फैलाई गई थी कि जो मुस्लिम है अल्पसंख्यक, उनके पास में अगर डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो उनको देश से बाहर निकाल दिया जाएगा। परंतु ये सारी चीज़ें जो थी वो सिर्फ़ अफवाह थी, जिनके कारण जो अफवाह थी वो इतनी फैली और सीएए, npr और एन nrc को जो था वो एक मान के उनका विरोध किया गया और बहुत बड़ा इसमें तोड़-फोड़ भी हुई, देश को भी बहुत सारी जो देश की संपत्ति थी उसका नुकसान हुआ और बहुत सारी चीज़ों को देश ने इसमें जो जो था वो झेला था। तो यही चीज़ है कि एन सीएए अब जब लागू होने वाला है तो सारी चीज़ें अब ऑलरेडी जब कहते नियमावली को नोटिफाई किया जाएगा, सारी चीज़ें उसमें क्लियर हो जाएँगी, तो उसके बाद में शायद एक्सेप्टेंस आना चाहिए सीएए कानून के लिए। क्योंकि ये जो है वो उन अल्पसंख्यकों की सहायता करता है कि वहाँ पर जो उनको प्रताड़ना दी जा रही है, उसके आधार पर उन्हें जो है वो संरक्षण देने की बात यहाँ पर कही जा रही है। और जो ये कहा जाता है कि नागरिकता छीनेगा और नागरिकों को इससे नुकसान होगा, तो इस तरह के नहीं है। भारतीय मुसलमानों को नागरिकता को ये किसी भी तरह से प्रभावित नहीं करेगा। 2019 में ये दोनों सदनों से पास हुआ था, बड़ी संख्या में ये पास हुआ था। ये कानून सबको अपनाने, सौहार्द और करुणा की भावना के साथ में बनाया गया है और जिसका आधार सिर्फ़ यही था कि मानवता के आधार पर जो अल्पसंख्यक है, जिनके साथ में अत्याचार हो रहे हैं या उनका उत्पीड़न हो रहा है, उनको नागरिकता प्रदान की जाए ताकि वो अपना एक अच्छा जीवन व्यतीत कर पाएँ और उनको जो सुविधाएँ नागरिकों को मिलती हैं, वो सुविधाएँ उन्हें भी मिल पाएँ और वो उसको अवेल कर पाएँ। सीएए जो है वो एक कल्याणकारी भावना के साथ में प्रस्तुत किया गया है और जिसका यही है कि आपसी भाईचारा, सौहार्द और जो करुणा है वो उसको बढ़ावा मिले और जिनके साथ में भेदभाव हो रहे हैं, उनको एक अच्छी ज़िंदगी जीने का मौका मिले। इन्हीं सारी चीज़ों को लेके जो सीएए कहते हैं लेके आया गया था और ये सच भी है कि अगर नागरिकता प्रदान नहीं की जाएगी और अगर ये देखा चेक नहीं किया जाएगा कि भारत में कौन-कौन लोग आ घुसपैठ करके आ गए हैं और वो किस तरह से रह रहे हैं, अगर उनकी जाँच नहीं की जाएगी तो भारत की एक आंतरिक सुरक्षा को भी खतरा है। और दूसरा ये है कि जो अल्पसंख्यक है उनको एक संरक्षण मिल जाएगा तो उनको एक अच्छा जीवन उनको जीने का मौका जो है भारत सरकार दे रही है, जिससे जो अंतर्राष्ट्रीय प्लेटफ़ॉर्म है वहाँ पर भी भारत की छवि अच्छी जाएगी, एक अच्छा मैसेज जाएगा कि भारत जो है वो सबको साथ लेके करुणा के साथ में आगे बढ़ रहा है। और अगर मुसलमानों को यहाँ पर जो विस्थापित मुसलमान हैं, उनको अगर यहाँ पर नागरिकता प्रदान ना करने की सरकार की नीति है, तो उसका वही कारण है कि वो पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश में मुस्लिम बहुसंख्या में है। तो जब वो बहुसंख्यक है तो उनको वहाँ पर किसी तरह का उनका उत्पीड़न नहीं है, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उनको हम अपने कहते देश में अगर नागरिकता प्रदान करेंगे तो हमारे नागरिकों को भी जो ऑलरेडी कह रहे हैं कि विदेशी नागरिकों को नागरिकता नहीं प्रदान की जाए तो उनको भी समस्याएँ आएँगी। और पॉलिटिकल पार्टी के अपने अपने एजेंडे हैं, वो अपने अपने एजेंडे लेके सारी चीज़ों के साथ में कहते हैं और पब्लिक में जो जिस तरह के मैसेज देती हैं, अपने हिसाब से घुमा फिरा के देती हैं, परंतु ये कानून को आप सबको समझना चाहिए, पढ़ना चाहिए और उसकी सारी बारीकियों को जानना चाहिए। उन सारी चीज़ों को जानने के बाद, समझने के बाद में शायद आपके अंदर भी इसको एक्सेप्ट करने की एक भावना आए कि इनको कहते हैं भारत की नागरिकता प्रदान की जाए। और जो कहते प्रधानमंत्री का भी मैसेज यही है कि एक करुणा और सौहार्द की भावना इससे बढ़े और इसीलिए सीएए जो है वो कहते जो प्रेजेंट सरकार है वो लेके आना चाहती है। तो आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा, आप इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। अगर आपको कोई लीगल इश्यू पे बात करनी है तो आप हमको लिखिए, हम कोशिश करेंगे कि आपका जो लीगल इशू है उसके लिए हम अपने जो गेस्ट लेके आए उनसे चर्चा करें। धन्यवाद।